हे एवरिबड़ी, वेलकम ट्यू मैसिजी, आज हम लोग बात करेंगे बेसिक ओफ थ्री डाइमेशन जोमेट्री और उसकी एक इंपोर्टेंट ट्रिक के बारे में अगर बात हो थ्री डाइमेशन जोमेट्री की तो उसका फानामेंटल है तीन एक्सेस से मिलके बनता है तीन एक्सेस, एक्स, वाई, जेड एक्सेस, आप जिस भी रूम में बैठे हुए हैं उस रूम के सबसे किनारे दिवाल का एक कॉर्नर देखिए आपको थ्री एक्सेस दिखाई देंगे, बेसिकली थ्री डाइमेशन जोमेट्री का सबसे क्लासिक एक्जामपल वही है थ्री डाइमेशन जोमेट्री का बेसिक क्या होता है? एक्चुली तीन प्लेल होते हैं जो आपस में परपैंजीकुलर होते हैं वो एक दूसरे को इंटरसेक्ट करते हैं ओरीजन पे यानि की ओ पे इस intersection से पूरा space जो है वो 8 octane में divide हो जाता है तो 3-dimension geometry को अगर हमें अच्छे से समझना हो तो हम इसे 2D से compare करके समझते हैं हमने 2D में पढ़ा था हमेशा से पढ़ते आ रहे हैं 6th class से आपने पढ़ा है कि इस तरह से X horizontal axis होता है vertical axis Y होता है दोनों intersect करते हैं origin पे origin के coordinate होते है 00 first quadrant होता है जिसमें plus plus होते हैं X और Y दोनों positive होते हैं और जो second quadrant है उसमें क्या होता है X negative हो जाता है Y positive हो जाता है minus minus and plus minus यह सब हम लोगे पहले से पढ़ा है अब 3D में क्या होता है कि 3 plane होते हैं 3 plane अब यह plane क्या है कोई writing pad कोई एक बहुत बड़ी square paper की sheet बस वो plane है तो 3 plane होते हैं जो जिन्हें जो आपस में क्या करते हैं एक दूसरे को intersect करते हैं यहाँ पे 2 axis थे अब हमारे पास 3 plane होंगे वो आपस में एक दूसरे को intersect करेंगे इसे अच्छे से मैं समझाने के लिए यह देखें मैंने इसे बना के रखा है यह मैंने बनाया है 1st plane आप यह देख सकते हो 2nd plane और यह 3rd plane तो यह मैंने 3 plane यहाँ बना रखें अब यह 3 plane क्या कर रहे हैं इस पूरी space को यह पूरी coordinate system को जैसे यहाँ पर क्या हुआ था एक्सेस को पूरे coordinate को 4 पार्ट में डिवाइड किया था 4 quadrant में 1st, 2nd, 3rd and 4th यह तो हम जानते हैं अब यह जो plane होते हैं यह क्या करते हैं पूरे space को अब चुकि हम 3D के बात करें तो हम बार बार बोलेंगे space इस पूरे space को यह 8 पार्ट में ब्रेक करते हैं उपर और नीचे आप देख सकते हो 1st, 2nd, 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th and 8th 8 पार्ट होते हैं इन्हें क्या कहा जाता है octane octane क्योंकि यह 8 है यह 4 थे तो इन्हें quadrant कहा जाता है यह 8 है तो इन्हें octane कहा जाता है इतना समझ में आया अब जैसे कि हमने 6, 7, 8, 9 classes में बहुत बार यूज किया था कि 1st quadrant में दोनों positive और 2nd quadrant में X negative, Y positive इसी तरह से इन octane में भी होता क्या है कि जो X, Y, Z है वो according to situation according to their location अपना sign बदलते रहते हैं यह बहुत बच्चे भूल जाते हैं जादा तर बच्चे भूल जाते हैं आपको कोई एक point दिया है तो वो किस particular octane में होगा? जब भी हम 2D में कोई point लिखते थे तो कैसे लिखते थे? X, Y सिर्फ X और Y की बात होती थी वहाँ लेकिन जब हम 3D में किसी point को लेते हैं तो हम बात करेंगे X, Y, Z की तीन-तीन point एक साथ होंगे तो this is the difference जो आप 2 के X और Y की बात करते थे आप यहाँ पे हमें X, Y, Z की बात करनी होगी अब आपको किस octane में sign को कैसे याद रखना है? चली अब हम लोग इसकी तरह बढ़ते हैं जैसे की यहाँ पे मैंने 1, 2, 3 से लेकर 8 तक के octane लिख रखें जैसे की आपको यह first octane है इसका नाम है X, O, Y, Z और इसके just पीछे यहाँ पे आपको second octane मिल जाता है जो की है X-O, Y, Z और इसी तरह से हमें 3rd, 4th, 5th, 6th, 7th, 8th octane इसमें हम clearly देख सकते हैं इनमें जो change होते हैं sign में उन्हें अगर हम समझना चाहें तो वो बहुत आसान है उसकी trick में आपको बताने वाली हो जैसे की first octane की बात होगी तो first octane में X, Y, Z तीनो positive होते हैं बिलकुल quadrant की तरह हैं लेकिन इन्हें आप याद कैसे रख सकते हैं चलिए इसकी memorizing trick देखते हैं इसके sign को समझने के लिए आपको क्या करना है सबसे पहले जो first octane जो हमें X coordinate लिखना है ना आठो octane का सबसे पहले आप यहाँ पे लिखिए plus plus लिख लिख लिए और last में भी plus लिख लिखेजे उसके बाद 2 minus 2 plus और 2 minus राइट इसके बाद Y के लिए आप याद रखिएगा 2 plus 2 minus 2 plus 2 minus राइट तो यह हमने 2 plus बना लिए यह 2 minus फिर से 2 plus 2 minus यह Y को याद करने का तरीका X को याद करने का तरीका plus फिर 2 minus फिर 2 plus फिर 2 minus फिर plus Y को याद करने का तरीका 2 plus 2 minus 2 plus 2 minus और Z को याद करने का तरीका 4 plus and 4 minus इससे आप हमेशा के लिए याद करक सकते हैं कि किस octane में X, Y, Z कैसा होता है Suppose एक question दिया है minus 4, 5, minus 2 और आप से पूछा जाता है कि किस octane में तो आप इससे कैसे बताओगे minus plus minus देख लिजिए minus plus minus किस में होते हैं हम 6th octane में हमने पढ़ा था इसे तो इस तरह से हम लोग बता सकते हैं कि this belongs to this point belongs to the 6th octane तो इस तरह से हम लोग आसानी से किसी octane में points का sign क्या होगा वो आसानी से समझ सकते हैं तो 3D के introduction में फिलाल इतना ही मैंने इसका एक detailed video for class 11 already upload करके रखा था और इसका कुछ part जो बचा है वो हम लोग next video में cover करेंगे Thank you for watching